आज हम देखेंगे adjustable spanners जैसे कि आप देख सकते हैं टेबल पर adjustable spanners रखे हुए हैं और साथ मैं flat spanner भी रखे हैं आपको सिर्फ दिखाने के लिए रखे हैं कि यह flat spanner होते हैं इसका मैं अलग सेपरेट वीडियो बनाऊँगा जिसमें आपको flat spanner की साहरे डिटेल दूँगा ठीक है तो हम starting करते हैं adjustable spanner से adjustable spanner जो होता है यह spanner इसकी length से और इसके adjustable jaw से जाना जाता है यह देखिए स्टार्टिंग करते हैं हम इसकी jaw से तो jaw जो है इसका adjust हो जाता है एक adjusting screw से यह adjusting screw है ठीक है adjusting nut कह सकते हैं इसे यह round nut होता है इस पर helical helical path में design बनी हुई होती है और इस पर groove बने होता है छोट छोट जैसे कि आप देख सकते हैं यह groove जो होते हैं यह हमारे finger को grip करके हम जब आगे पीछे करते है finger तो यह गूमते हैं और इसी के गूमने से इसमें slot cut होते हैं कि इसमें moving jaw में यह moving jaw अंदर तक के हैं यहां तक के जिससे कि आप देख सकते हैं देखिए अंदर moving jaw है moving jaw जो होता है इस helical path जो की rotating इस group बना हुआ है जिसे आप adjusting nut भी कहते हैं इस पर helical path बनाओ जिससे कारण यह हमारा जो moving jaw है यह आगे पीछे होता है ठीक है यह तो हो गया इसका fixed jaw यह हो गया इसका moving jaw ठीक है अब बात करते हैं इसके total specification में length की तो इसकी length जो होती है लिखिए साफ साफ देखिए 375 mm अंबिका brand का नाम है यह अंबिका brand name है और number 91 जो प्रोडक्शन number होता है company का 375 mm इसके लंबाई है लंबाई mm में हो गई अभी 15 इंच में लंबाई है इसकी ठीक है अब देखिए लिए टेप से आपको आपके दिखाएता हूं यह टिप से मैंने लिया size इसको खीचा यह देखिए 15 इंच यहां तक आ गया ठीक है 15 इंच तो यह 15 इंच है यह इसकी लं अब देखिए अब एक तरफ रहेगा यह दूसरे तरफ रहेगा इसका एंड यह ताकि आप इससे कहीं भी हैंक कर सकें ठीक है तो यह हो गया बड़ा वाल अध्यस्टिबल स्पैनर इसका मेटरियल होता है ड्रॉप फोर्ज इस्टील यह देखिए लिखा है ड्रॉप वोर् यह चोटा एड्जस्टिबल स्पैनर है एड्जस्टिबल रेंज में देखिए साइज यहां पे लिखा होना जरूरी है बी आई आई आर जो है ब्रांड का नाम हो सकता है और यह 6 और डबल डैश जो लगा है यह इंच का सिम्बॉल है तो यह इसका साइज जो है 6 इंच से अब टेप साब कर दिखा जाता हूं यह देखिए है यह जो है 6 इंच का ही है यह 6 इंच लंबा है इसकी इसमें वह सिस्टम लगा हुआ है एड्जस्टिबल रेंच वहां यूज किया जाते हैं जहां पे हम बोल्ट या नट के साइज की परफेक्टली नहीं पता सकते हैं कि यहां पर कित्य नंबर का नट लगा हुआ है ठीक है वहां पर हम एड्जस्टिबल स्पेनर का यूज करते हैं जैसे कि आप देख सकते हैं कि फ्लैट स्पेनर जो होता है उसमें सिर्फ दो ही चालिश होता है ये देखिये 22 नंबर और 20 नंबर है ना फ्लैट स्पेनर का में separate वीडियो बनाऊगा बाद में क्योंकि आगर इसका भी वीडियो बना दिने बहुत लंबी हो जाएगी है ओगि तो अधेस्टीबल इस पैनर और फला पैनर वीडियो बनाँ गांगा आद में इसमें एक है पाने में दो ही साइज होते हैं देखिए डीप आनर भी बोलते है ऐस यह देखिए, यह nut है, यह nut में यह, nut के hexagonal profile में यह easily fit हो जाते हैं, यह तो बड़ा है, adjustable spanner जो है, यह देखिए, it can take easily size over the any type of head of bolt and nut, किसी भी bolt और nut का यह size लेके grip कर सकता है, खास बात यही है adjustable spanner की, इसलिए इसका उपयोग किया जाता है, पर इसका एक drawback भी है, drawback यह है, कि देखिए, आपने adjust तो कर लिया इसे, but it cannot use for high torque, आप इसे ज़्यादा force fully use नहीं कर सकते, क्यों, क्योंकि भाईया, adjustable spanner में जो दम लगाता है, यह screw होता है, अगर यह screw आपका ज़्यादा मजबूत नहीं है, तो यहाँ से break कर देगा, क्या आपका जबड़ा, यह ज जो जो है, यह jaw easily slip कर सकता है, आपके bolt के head या nut के head को, क्यों, क्योंकि यह fix तो है, but यह उतना strengthable नहीं है, कि आपका force exist कर सके, कौन सा वाला, जो टॉर्क वाला, जो आप ऐसा करके घुमाते हैं, पकड़ के यह, टाइट करने के लिए, या लूज करने के लिए, टाइट करने यह किसी प्रकार के up to the limit, इसकी limit यहां तक के, इतने बड़े size के किसी भी nut या bolt को grip कर सकता है, but condition अपला है, condition यह है कि ज्यादा torque यह अपला है, नहीं कर सकता, यह हलके कामों के लिए है, heavy कामों के लिए आपका flat spanner ही use होता है, दोनों drop forge steel के बनते हैं, इन पर coating कर दी आती है इन पर coating नहीं की जाती है, देख सकते हैं, देखिए इस फ्रेवर में दिखा दूँ, chrome vanadium लिखा हुआ है, ठीक है, chrome vanadium, chrome vanadium, तो यह जो spanner है, chrome vanadium की finishing वाले होते हैं, और बड़े spanner जो होते हैं, वो आपके drop forge के बना जाते हैं, ठीक है, तो अब यह मैं आपको दिखाता हूँ, एक और एक मिले, छोटे से लगे बड़े spanner यह जो है, इनका मैं अलग से लग वीडियो बनाऊँगा, सब का, ठीक है, अभी हम यह समझ रहे हैं, सिर्फ और सिर्फ adjustable spanner, ठीक है, तो उम्मीद करता हूँ आपको इतना समझ में आया होग कि adjustable spanner क्या होता है, नेक्स्ट वीडियो में बनाऊँगा, फ्लैट spanner की, तो आप इसके बारे में थोड़ा study कर लीजेगा, बुक्स वगेरा में, ठीक है, बाकी तो मैं बताई दूँगा आपको, चले ठीक है, वीडियो देखने के लिए, थैंक्यू सो मच, गुड़ बाई झाल झाल झाल